Guys, welcome back to our channel again. I hope you all are doing well and staying safe. हम लोग कर रही थी arihant जी के बाय मनोहर पांडे, जिसमें हमने INDIAN POLITY स्टार्ट करी थी। सो INDIAN POLITY में हमने कल जो है वो स्टार्टिंग कॉन्स्टिट्यूशन से करी थी, वही पढ़ा था। आज हमने पढ़ने हैं इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स, मतलब आर्टिकल्स जो भी हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। सो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स में सबसे पहले आता है आपका पार्ट वन। पार्ट वन क्या है, यूनियन एंड इट्स टेरिटरीज के बारे में पढ़ेंगे, जिसमें आपके वन से लेके फोर आर्टिकल फोर आर्टिकल तक आ जाते हैं। ठीक है, सो पार्ट वन में क्या लिखा हुआ है कि हमारा संविधान जो कहता है इंडिया मतलब जो भारत है वो क्या है, shall be a union of states. Okay, नई नई इस्टेब्लिशमेंट स्टेट्स की, न्यू स्टेट्स की एस्टेब्लिशमेंट्स की बात करते हैं, अगर एडमिशन्स या एस्टेब्लिशमेंट बोल सकते हैं अगर हम बात करते हैं तो वो आर्टिकल वन से लेके फोर तक में आ जाता है। जो हमारा संविधान है, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है, वो एम्पावर हुआ the parliament for a new state and to alter the areas, boundaries और name of the extinguish existing state. मतलब कि हमारे संविधान में ये लिखा गया है वन से लेके फोर आर्टिकल तक में क्या लिखा गया है कि जो है कोई भी नई स्टेट बना सकते हैं, अल्टर कर सकते हैं, किसी भी एरिया को कम छोटा बड़ा कर सकते हैं, बाउंड्रीज को छोटा बड़ा कर सकते हैं, या फिर किसी भी स्टेट का जो नाम चेंज किया जा सकता है। ठीक है, जैसे कि इसमें एक नोट लिखा हुआ है, through J and K reorganisation act of two thousand nineteen, जो स्टेट था जे एंड के वो डिवाइड हुआ दो यूनियन टेरिटरी में, है ना, union territory of Ladakh and UT of Jammu and Kashmir. तो पहले क्या था J and K, J and K state था, फिर जे एंड के स्टेट को जो है वो क्या किया गया, यूटी में कन्वर्ट किया गया। किस एक्ट के तहत, रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 2019 के तहत, और यूटी ऑफ लद्दाख और यूटी ऑफ जे एंड के बनाया गया। ठीक है, पार्ट टू में आपका आर्टिकल फाइव से लेकर इलेवन तक आता है। सो पार्ट सेकेंड में हमने पढ़ना है सिटीजनशिप, जिसमें आपके आर्टिकल फाइव से इलेवन तक आते हैं। तो इंडिया, इसमें क्या लिखा हुआ है कि इंडिया का सिटीजनशिप कौन कहलाएगा, जिसके पास ये पांच, आ, पांच जो वेज बताए गए हैं कि जो इंडिया की सिटीजनशिप को एक्वायर कर सकता है एक्ट 1955 के तहत बाय बर्थ, या तो उसका जन्म यहीं पे हुआ हो इंडिया में तो वो बाय बर्थ क्या है, इंडियन है। ठीक है, बाय रजिस्ट्रेशन, अपनी रजिस्ट्रेशन इंडियन करा दो, by incorporation, by descent, by naturalisation. Okay, so ये फाइव वेज हैं जिनके द्वारा इंडिया की सिटीजनशिप को एक्वायर किया जा सकता है। तीन मेथड है, कौन से ऐसे तीन मेथड हैं जिसकी वजह से इंडियन जो पर्सन है वो अपनी सिटीजनशिप को लॉस कर देगा। तो कौन सी है लूजिंग ऑफ इंडियन सिटीजनशिप? एक तो फर्स्ट आती है रिनाउंसिएशन, और सेकंड आती है टर्मिनेशन, थर्ड आती है डेप्रिवेशन। तो जो through citizenship act 2019 member of Hindu, Sikh, Buddhist, Jain, Parsi, Christian religion, minority from Afghanistan, Bangladesh, Pakistan, जो भी इंडिया में एंटर हुए बिफोर थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2014 उनको इंडियन सिटीजनशिप दी जाएगी। पार्ट थर्ड है Fundamental rights, जिसमें आपका आर्टिकल 12 से 35 आते हैं और सबसे पहले इसमें आता है राइट टू इक्वालिटी, जिसमें आर्टिकल 14 से 18 तक आते हैं, ठीक है, 14 से 18 तक आते हैं right to equality. Equality before law article 14 है, इक्वालिटी बिफोर लॉ कौन सा है, आर्टिकल 14। सेकंड आता है prohibition of discrimination on ground of religion, race, caste, sex और प्लेस बर्थ, आर्टिकल 15 है। किसी से भी डिस्क्रिमिनेशन करना है किसके बेस पे, रिलीजन, रेस, कास्ट, सेक्स, इन सब चीज़ों पे, ठीक है। फिर equality of opportunity in matters of public employment, तो आर्टिकल 16 है। फिर एबोलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी आर्टिकल 17 और एबोलिशन ऑफ टाइटल्स आर्टिकल 18। तो ये किसमें आते हैं, Fundamental rights में, आर्टिकल 14 से लेकर के 18 तक। उसके बाद राइट टू फ्रीडम में आर्टिकल 19 से लेकर 22 तक आते हैं, जिसमें सबसे पहले आता है protection of certain rights regarding speech, expression, assembly, association, movement, residence and profession. यह है आपका आर्टिकल 15। कौन से कुछ सर्टेन राइट्स जो हैं उनके प्रोटेक्शन के लिए, जैसे स्पीच आ गया, एक्सप्रेशन आ गया, assembly, association, movement, residence, profession, तो ये आर्टिकल 19 में आता है। Protection in respect of conviction for offence, ये है आपका आर्टिकल 20। Profection, protection of life and personal liberty article 21। Protection against arrest and detention in certain cases article 22। So ये आपको याद रखते जाना है साथ साथ में, एक बार आप रीड करोगे तो आपको सारी चीज़ें क्लियर होती जाएंगी। उसके बाद में आता है आपका right to education, article 21 A state that, जो आर्टिकल 21 ए है इसमें ये बताया गया है कि इसमें क्या बताया गया है, state shall provide free and compulsory education to all childrens of age six to fourteen या छः से चौदह साल तक के बच्चे की जो है education फ्री प्रोवाइड कराई जाएगी एंड कंपलसरी है ये सारे चिल्ड्रन के लिए, ओके। उसके बाद में आता है राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन आर्टिकल 23 से 24 तक। इसमें सबसे पहले आता है आपका prohibition of human trafficking and force labour और दूसरा आता है prohibition of employment of children in any factories etcetera.
उसके बाद में आता है right to freedom of religion, जिसमें आपका आर्टिकल 25 से 28 आते हैं। सबसे पहले इसमें freedom of conscience and right to profess, practice and propagate one's religious beliefs, ये आर्टिकल 15 आ जाता है। उसके बाद में freedom to manage religious affairs, article 26, freedom from taxation for promotion of any particular religion, article 27, freedom from attendance of religious instruction और religious worship in certain educational institute, यह है आपका आर्टिकल 28। उसके बाद में आपका आ जाता है कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट्स। तो इसमें सबसे पहले आता है protection of interest of minorities, article 29 है। फिर उसके बाद में right of minorities to establish the administer educational institutions, so article 30। उसके बाद में आता है फ्रीडम ऑफ प्रेस, तो इसमें ये किसमें आर्टिकल 19 में इम्प्लीकेट, अ, सेट किया गया है। आर्टिकल 20 और 21 जो है वो सस-, uh, can not be suspended even during national emergency के द्वारा चलते भी वो जो है सस्पेंड नहीं किए जाते हैं। Article 352, right to property under article 19(1)(f was repealed by forty fourth amendment act 1978 and was made a legal right under article 300A। So इसको आपको रीड करना है, ज़्यादा ग्रास्प करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। उसके बाद में आता है right to constitutional remedies, right to move to the Supreme Court में जाने के लिए आर्टिकल 32 हमें राइट देता है। High court article 226 in case of violation of the fundamental rights, B R Ambedkar called article 32 as a heart and the soul of the constitution. ठीक है, इसमें क्या लिखा गया है कि अगर, अ, right to move to the Supreme Court की तरफ जाने के लिए, सुप्रीम कोर्ट में जाने के लिए आप हमारा कोई केस या कुछ भी है सुप्रीम कोर्ट में जाने के लिए आर्टिकल 32 के, अ, अकॉर्डिंग हमें राइट है कि हम कर, अ, केस कर सकते हैं, ठीक है। और high court article 226 in, uh, case of violation, जैसे हमारे Fundamental rights की कोई वायलेट कर रहा है तो आर्टिकल 32 के रिगार्डिंग जो है हम बी आर अंबेडकर ने कहा है आर्टिकल 32 के तहत हम जो है ये क्या कर सकते हैं, हाई कोर्ट में जा सकते हैं। Heart and soul of the constitution कौन थे? B R Ambedkar. उसके बाद में 5 rights of habeas corpus, mandamus, prohibition, फिर certiorari and quo warranto can be issue under this law. So ये देखो यहाँ पे आपको इसको रीड आउट कर लेना, ये पूरा टेबल यहाँ पे बना हुआ है। हैबियस कॉर्पस मतलब you may have the body and intended purpose क्या है, to release a person who has been detained unlawful Whether in prison or in private custody. उसके बाद में मैंडमस वी कमांड मीनिंग है इसका। और इंटेंडेड पर्पस क्या है? अपने परफॉर्मेंस को सिक्योर करना पब्लिक ड्यूटीज़ की बाय लोअर कोर्ट, ट्रिब्यूनल और पब्लिक अथॉरिटी। ओके, उसके बाद में certiorari to be certified to quash the order already pass by an inferior court, tribunal और judicial authority. Prohibition act of stopping something, किसी चीज़ को रोक देना, ठीक है, किसी चीज़ को रोकना। To prohibit prohibit an inferior court from continuing the proceeding in a particular case where it has no jurisdiction to try. उसके बाद में quo warranto, what is your authority to restrain a person from holding a public office to which he is not entitled. ठीक है, सो ये आपके पास में पूरा टेबल गिवन है। वीडियो को पॉज करो या फिर स्क्रीनशॉट ले लो और उसको रीड आउट करो, समझ में आ जाएगा। सो आज के लिए हम इतना ही पढ़ेंगे। पार्ट फोर जो है हम कल वाली वीडियो में करेंगे। आई होप आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को। Thanks for watching my video.